नमस्ते। ये कहानी है दो नींबुओं की। आश्रम में नींबू का एक पेड़ है। पिछले कुछ दिनों उस पेड़ पे बहुत सारे नींबू फले। आज मैं आपसे उनमें से दो नींबुओं की कहानी बताने वाला हूं। तो ये दो नींबू इस पेड़ में सबसे आगे की तरफ थे और बहुत करीब थे एक दूसरे के। धीरे धीरे इन दोनों नींबुओं में आपस में प्रेम हो गया। वो प्लान बनाने लगे जीवन में कि हम सदा साथ रहेंगे, हम एक दूसरे को कभी छोड़ेंगे नहीं, हम सदा एक दूसरे से प्रेम करेंगे, एक दूसरे का ध्यान रखेंगे और इस तरह के जीवन भर के एक दूसरे को वादे देने लगे। इन दोनों नींबुओं के पीछे मैंने देखा एक और बड़ा नींबू था जो इन दोनों नींबुओं से थोड़ा बड़ा, बलवान, मोटा नींबू था। वक्त के चलते इन दोनों नींबुओं में थोड़ा सा इनसिक्योरिटी आने लगा कि कहीं ये पीछे वाला बड़ा नींबू हमारे बीच में ना आ जाए। फिर एक रोज की बात है, बहुत तेज आंधी चली और ये जो पीछे वाला तीसरा बड़ा नींबू था पेड़ में, उसकी डाली आगे की तरफ आ गई और इन दोनों नींबुओं के बीच में वो नींबू आके बैठ गया। अब इनसिक्योरिटी दोनों नींबुओं में और बढ़ गई और पहला नींबू इस बड़े वाले नींबू की तरफ आकर्षित भी होने लगा। जेलसी होने लगी, इनसिक्योरिटी होने लगी, सब चीज़ें होने लगी। और ये बड़ा नींबू जो कि मोटा नींबू था, ये अपने आप को बहुत बेहतर समझता था। इसे लगा कि मैं बहुत बलवान हूँ, इसे लगा मेरे पास बहुत धन है, मेरे पास रस बहुत है मेरे साइज की वजह से। इसमें एक अभिमान आया और इस अभिमान के चलते सभी और नींबू इसको बहुत अपने सामने क्षुद्र, छोटे छोटे लगने लगे, ना कुछ से लगने लगे। जब ये सारी कहानी चल रही थी इन तीन नींबुओं के बीच में, तो आश्रम के एक वॉलंटियर गए और उन्होंने सबसे बड़ा वाला नींबू तोड़ा, उसको निचोड़ा और उसको चटनी में बना के चटनी को ग्रहण कर लिया। तो वो जो ओरिजिनल दो नींबू थे वो वापस आ गए साथ में, उनका प्रेम वापस आ गया, वो फिर से एक दूसरे के प्रति पॉजेसिव हो गए, वो फिर से एक दूसरे के प्रति मोह में आ गए, वो फिर से एक दूसरे के साथ अटैच्ड हो गए। कुछ दिन बाद आश्रम के फिर वो वॉलंटियर गए और उन दोनों में से एक नींबू और तोड़ा। जैसा आप जानते हैं, चटनी में निचोड़ा, चटनी बनाई, चटनी खा ली।
अब जो ये एक नींबू उनमें से रह गया पेड़ पे, ये बड़ा दुखी हुआ, इसको बड़ा पेन हुआ, इसको बड़ा अकेलापन महसूस हुआ, इसको लगा अब मैं क्या करूँ, मेरा साथी नींबू तो चला गया छोड़ के। बहुत रोया, बहुत बहुत उदास हुआ ये नींबू। कुछ दिन तक अपनी उदासी में, अपने दुख में ये नींबू ऐसे ही लटका रहा पेड़ से। और कुछ दिनों बाद फिर से आश्रम का वो वॉलंटियर गया, इस नींबू को भी तोड़ा, जैसा आप समझ सकते हैं, निचोड़ा, चटनी बनाई, चटनी खा ली। ये मैंने अपनी आँखों से देखा इस नींबू के पेड़ को और इन नींबुओं के बीच जो सब परिस्थितियाँ बन रही थी। ये हमारे जीवन का सार है, ये कहानी हमारे जीवन का सार है। हम सब इन्हीं नींबुओं की तरह हैं। हम कभी एक दूसरे से बहुत अटैच हो जाते हैं, कभी बहुत जेलसी आती है, कभी बहुत पोजेशन आता है, कभी बहुत मोह आता है, कभी ईर्ष्या आती है एक दूसरे के प्रति, कभी अभिमान जागता है कि मेरे में तो बहुत रस है, मेरी पोजेशंस का, मेरे धन का, मेरे सम्मान का, मेरे में तो बहुत रस है, मैं स्पेशल नींबू हूँ। कुछ बातें जो इस कथा से मैंने सीखी। पहला, क्या इनमें से किसी भी नींबू का अपना कोई अस्तित्व है? Independent individual identity apart from the tree? नहीं। नींबू का अस्तित्व पेड़ के अस्तित्व पे निर्भर करता है। नींबू है ही इसी वजह से क्योंकि पेड़ है। जैसे पेड़ की पत्तियाँ हैं, पेड़ का एक्सप्रेशन, ऐसे ही ये नींबू भी पेड़ का एक एक्सप्रेशन है। पेड़ के बिना नींबू कुछ नहीं है। तो ये पेड़ क्या हुआ? ये पेड़ हुआ अस्तित्व, nature, एग्जिस्टेंस। तो हमारा जो अस्तित्व है, जिसे हम अपना स्वयं मैं मेरा मानते हैं, उस नींबू की तरह हमारा कोई इंडिविजुअल इंडिपेंडेंट अस्तित्व ही नहीं है। हम इस एग्जिस्टेंस, इस प्रकृति के एक एक्सप्रेशन है। जैसे वो पेड़, वो प्रकृति है, हम भी प्रकृति का ही एक एक्सप्रेशन है। प्रकृति है तो हम हैं, प्रकृति नहीं तो हम नहीं। पहला पाठ जो मैंने इस कहानी में देखा, इससे समझा। दूसरा, हम जितना मर्जी मान अभिमान कर लें, जितना मर्जी शोक कर लें, जितना मर्जी अट्रैक्शन पोजेशन में फंसे रहें, इस सब के चलते हम भूल जाते हैं कि कोई व्यक्ति, जिसको इस स्थिति में मैं काल बोलूँगा, कि काल निरंतर हमारे पास चल रहा है, हमारी तरफ बढ़ रहा है, किसी भी दिन हमें तोड़ लिया जाएगा इस वृक्ष से, प्रकृति के इस वृक्ष से किसी भी दिन हमें तोड़ लिया जाएगा और चटनी बना के उसमें निचोड़ के हमारा अस्तित्व खत्म हो जाएगा, क्षण भर में हमारा अस्तित्व खत्म हो जाएगा। ये निरंतर याद रहे हमें कि जब हम अपना दुख मना रहे हैं, अपना खुशी मना रहे हैं, अपना सुख मना रहे हैं, अपना दुख मना रहे हैं, अपनी लालसाओं के पीछे भाग रहे हैं, काल निरंतर हमारी तरफ चल रहा है, उस नींबू की तरफ। ये दूसरा लेसन मैंने सीखा इस, इस इंसिडेंट से। तीसरा, तो जो नींबू में अभिमान आ रहा है कि मैं तो बहुत रिष्ट पुष्ट नींबू हूं, बड़े रस की धार है मेरे अंदर, वह क्या है? ये जितना भी रस है ना नींबू में, ये उसी पेड़, पेड़ की जड़, जड़ से मिली धरती, धरती से मिला पानी, पानी से मिला सागर, सागर से मिला आकाश, आकाश से मिला सूर्य, इन सभी चीज़ों का, इन सभी तत्वों के, इन सभी तत्वों में से जो ऊर्जा का प्रवाह है, जो रस का प्रवाह है, वही नींबू में आ रहा है। नींबू का रस उसकी खुद की उत्पत्ति नहीं है, वह कुछ भी करके अपना रस कम बढ़ती नहीं कर सकता। ये इस परमात्मा का, ईश्वर का ही रस है जो उसके थ्रू उसके भीतर बह रहा है, उसके भीतर संग्रहित हो रहा है। तो आपका मान, आपका अभिमान, आपका ज्ञान, आपका धन धान्य, जो भी है आपके पास, सोशल स्टेटस, व्हाटएवर, आपके बोलने की क्षमता, आपके एक्सप्रेशन की क्षमता, आपके पास जो भी कलाएं हैं आपके पास, वह सभी ईश्वर का ही रस है जो आपके थ्रू बह रहा है। वह आपका रस नहीं है। आपके जो भी विचार आते हैं, जिसको हम बोलते हैं माय ग्रेट आइडिया, वो सभी विचार ईश्वर का रस है, आपका कोई रस ही नहीं है इसमें। तो तीसरी, ये बात मुझे सदा निरंतर याद रहे कि मेरे भीतर जो भी गुण हैं, जो भी सुंदर है मेरे भीतर, वह ईश्वर का रस ही है, उस नींबू की तरह। मैं चाहूं भी तो इस रस को जगा नहीं सकता, मैं चाहूं भी तो इस रस को मिटा नहीं सकता। ईश्वर ही इस रस के रूप में मेरे थ्रू मेरे भीतर से बह रहा है। ये तीसरा लेसन। चौथा लेसन, क्योंकि ये रस ही मेरा नहीं है तो इस रस पे मैं अभिमान ना करूं, इस रस को नियंत्रण करने की कोशिश ना करूं, इस रस को जगत कल्याण में लगाऊं, क्योंकि ये ईश्वर का ही रस है, इसमें मेरा कोई हस्तक्षेप नहीं है। तो आपके भीतर जो भी कला है, परमात्मा ने आपको जो भी दिया, वह सब ईश्वरीय रस है, जिसका एक ही उद्देश्य, आपका स्वयं का कल्याण और जगत का कल्याण। पांचवां, अगर हम सबको बस ये ज्ञात हो जाए कि उस नींबू की तरह मेरा कोई इंडिविजुअल अस्तित्व नहीं है, उस नींबू की तरह वृक्ष की एग्जिस्टेंस पे मेरी एग्जिस्टेंस डिपेंड करती है, और उस नींबू की तरह मेरे भीतर जो भी गुण है, जो भी रस है, वह ईश्वर का ही गुण, ईश्वर का ही रस है, तो ये जो अभिमान है ना, ये जो अहम है, ये उसी क्षण तिरोहित होने लगेगा। और अभिमान के और इस अहम के तिरोहित होते ही आनंद की धार फूटने लगेगी। हाँ, तो ये पांचवां लेसन। और छठा लेसन, हर नींबू की तरह मेरे अंदर भी कुछ बीज हैं। किस चीज के बीज? इस ज्ञान के, इस नोइंग के, इस रियलाइजेशन के, इस एनलाइटनमेंट के सीड्स, बीज हम सबके भीतर हैं। बट वो हैं बीज रूप में। उस बीज को आप सदियों तक रख लो, वह चलेगा। जन्मों तक उसको रख लो, वह चलेगा, नष्ट नहीं होगा। बट है वो बीज स्वरूप। जिस दिन भी उस बीज को आपने धरती में बोया, उस दिन आपकी नियति पूरी हुई। बीज की नियति ही वह है कि वह अंकुरित हो, वो फूटे। ये बीज की नियति है। तो हम सबके भीतर उस नींबू की तरह कुछ बीज हैं, ज्ञान के बीज, प्रेम के बीज, प्रार्थना के बीज, मोक्ष के बीज, एनलाइटनमेंट के बीज, रियलाइजेशन के बीज। किसी रोज हम स्वयं के भीतर जाएं, उन बीजों को समझें, देखें, महसूस करें और उन बीजों को सही मट्टी में लगाना शुरू करें। यहां से हमारे आनंद की, हमारी जागृति की शुरुआत होगी। इस जागृति, आनंद, इस बीज रोपण के प्रोसेस को ही हम साधना बोलते हैं। और जिसने भी बीज रोपण किया, यानी जिसने भी बीज को धरती में बोया, आज नहीं कल वह अंकुरित तो जरूरी होगा, क्योंकि परमात्मा, ये nature, ये एग्जिस्टेंस, ये प्रकृति आपके भीतर बैठे बीज को अंकुरित करना चाहती है। प्रकृति चाहती है हम सबके भीतर का बीज अंकुरित हो, मगर उस बीज को उठाना, पकड़ना, आइडेंटिफाई करना आपका काम, और उसको धरती में बो देना और साधना की प्रक्रिया शुरू करना, ये हमारा काम। और ये करते ही देर अबेर वो बीज अंकुरित होगा और ज्ञान के द्वार खुल जाएंगे, आनंद के, मोक्ष के द्वार खुल जाएंगे। तो ये एक छोटा सा इंसिडेंट, छोटी सी कहानी, आश्रम के नींबू के पेड़ में लगे दो नींबुओं की कहानी। और ये संपूर्ण मानव जीवन की, संपूर्ण मानवता की भी यही कहानी है। गौर करें, सुनें, समझें, मनन करें, चिंतन करें, ध्यान करें इस पे। ये, ये कहानी, ये स्टोरी आपके भीतर के बीज को अंकुरित करने में बहुत मदद करेगी। धन्यवाद।